Hi guys, welcome to this my channel Desi Ayurveda में आपका स्वागत है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन की घंटी को दबाएँ। दोस्तों, आज की जानकारी बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। गुड़हल के फूलों को देख समझ गए हों। इसके पत्ते सातूत के पत्तों के समान हरे रंग के होते हैं। गुड़हल का फूल अड़हुल कई प्रकार का होता है। कलियाँ छोटी छोटी, कुछ में लंबी लंबी, लंबा पीला सफ़ेद, लाल बैंगनी रंग के होते हैं। आपके क्षेत्र में किस नाम से जानते हैं हमें कमेंट में बताइएगा। हो सकता है आपकी बताई जानकारी किसी के काम आ जाए। धार्मिक दृष्टि से इसका बहुत महत्व है। आयुर्वेद में भी इसका बहुत महत्व है। आयुर्वेद में किस तरह से किन किन बीमारियों में काम आता है आपको बताते हैं। यह हर जगह मिल जाता है। मंदिर में, देवालय में दिखाई देते हैं, पर बहुत गुणकारी। इसमें कूट कूट कर गुण भरे हैं। इसके पाउडर बाजार में और तेल भी बनाया जाता है। इसके ताजी ताजी बालों के जड़ों में लगाने से बाल का झड़ना बंद होता है। इसका रस 20 एम एल पीते हैं तो कई बीमारियों में काम करता है। इसके पाउडर बना रख लें। बाल में मेहंदी, मुल्तानी मिट्टी लगाते हैं। उम्र के पहले जो बाल सफ़ेद होते हैं वापस आ जाता है। गंजेपन में भी इसके फूलों का रस निकालकर बालों में लगाते हैं। बाल झड़ने पर इसके ताज़े फूलों का सेवन करना चाहिए। इसके फूलों का गुलकंद बनाया जाता है। कलियों को लेकर बीज के हिस्से में लेकर मसलें, जार लेकर बोतल में रखकर इक्कीस दिन तक धूप में रख दें। इसके फूलों के वजन से दो गुनी चीनी मिला दें। थोड़ी थोड़ी इन पंखुड़ियों और थोड़ी थोड़ी चीनी को मिला मसल कर जार में रख दें। गुलकंद को रोटी में एक चम्मच लगा कर खाएं तो बहुत बेहतरीन ताकत हड्डियों को मजबूत करता है, अंदरूनी ताकत को भी दूर करता, अंदरूनी समस्याओं को जान गए होंगे, जैसे कि धातु रोग, लिकोरिया में इसके पत्ते या ताज़े फूल पुरुषों में धातु रोग, ब्लड प्रेशर में 20 से 25 पत्ते का सेवन से ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है। चेहरे पर कील मुहासे को दूर करता, कफ की शिकायत हो उनको इसका सेवन ना करें। सुबह शाम नहीं करना चाहिए। गर्मी में दोपहर को बाल झड़ने की समस्या में इसके पत्ते का सेवन करें। त्वचा में पत्तों को पीसकर चर्म रोगों में सबकी, सभी प्रकार के चर्म रोगों में दूध में मिलाकर पानी का पेस्ट प्रयोग करें। पेट में शिकायत, अफरा, उल्टी को दूर करता है, खून को साफ करता है, पत्ता शरीर की गर्मी को दूर करता है, ठंडक शीतलता देता है। हजारों सालों से आयुर्वेद में प्रयोग होता है, इसीलिए धार्मिक दृष्टिकोण से इसका महत्व पूजा पाठ में देखने में मिलते हैं। किसी मंदिर देवी देवता पर चढ़ाया जाता है। फूलों में कैल्शियम पाया जाता है। फूलों का शरबत बनाया जाता है। फूलों के पीने से शरीर की कमजोरी को दूर करता है। तेल बनाना, इसके फूल पत्ते को नारियल के तेल या तिल के तेल में पका लें। जब जलकर काले पड़ जाए उतार कर छान लें। इसको लगाते हैं बालों में चमक वालों बालों को झड़ने से रोकता है। दोस्तों, गुलकंद जो है इस तरीके से बनता है। जैसे 100 ग्राम आप मान लीजिए, आप ले लें इसके कलियों को, 100 ग्राम कली को ले लो और इसमें 200 ग्राम चीनी। अब इस तरीके से जो है कली को ऐसे निकाल दीजिए। गुलकंद आपको हम बता रहे हैं कैसे बनता है। और ऐसे चीनी चीनी और इसको इस तरीके से मसलिए और मसल करके जो है जार में रख दें। ऐसे मसल करके इक्कीस दिन घाम धूप में रख दें। गुलकंद आपका इक्कीस दिन में तैयार हो जाता है। यानी 100 ग्राम फूल हो और 200 ग्राम चीनी। आपको अगर गुलकंद बनाना है तो घर में बना सकते हैं। नमस्कार, Desi Ayurved गुलकंद इसी तरीके से बनता है।